Welcome to study channel. मेरा नाम है मोहम्मद Qaiser. बहुत सारे स्टूडेंट परेशान हैं STET 2019 और 23 का Certificate को लेकर कि कब मिलेगा, कैसे मिलेगा, कहाँ जाना है, क्या क्या लेकर जाना है। STET 2019 और 23 का जो Certificate है इसके वितरण का कार्यक्रम शुरू हो चुका है। किस ज़िले में कब से आप इन रिज़ल्ट्स को ले सकते हैं, आगे बात करेंगे। जब आप जाएंगे अपना रिज़ल्ट लेने तो आपके पास STET के एडमिट कार्ड का फ़ोटोकॉपी होना चाहिए, पास वेब कॉपी होना चाहिए STET का, और फ़ोटो युक्त एक आईडी प्रूफ आपका होना चाहिए, चाहे वो भारत सरकार द्वारा निर्गत किया हो या राज्य सरकार द्वारा। तो तीन चीज़ें बिल्कुल कंपलसरी हैं, STET एडमिट कार्ड की फ़ोटोकॉपी, वेब कॉपी और एक आईडी प्रूफ। अब यहाँ पर सवाल है कि कब जाना है, कहाँ जाना है अपना STET का Certificate लेने। तो आपके ज़िले में ही आपको STET का Certificate मिलेगा, पहली बात ये क्लियर होती है। जो अदर स्टेट वाले छात्र हैं उन्हें पटना जाना होगा, जिला शिक्षा पदाधिकारी कार्यालय पर आपको संपर्क करना होगा। अदर स्टेट वाले पटना जाएंगे और बिहार के जो स्टूडेंट हैं वो अपने ज़िले में ही अपना Certificate प्राप्त कर सकते हैं। अब किस ज़िले में कब ये वितरित किया जाएगा तो ये देख लीजिए, पूर्णिया का मेरे पास नोटिस है। यहाँ पर रिज़ल्ट कार्ड वितरण 13 फरवरी से शुरू हो चुका है। ये आप देख लीजिए, STET 2019 और 23 के अभ्यर्थियों का रिज़ल्ट कार्ड वितरण 19 फरवरी से शुरू होगा। ये BRC Motihari से खबर है। मेरे पास जितना ये नोटिस प्राप्त होता जाएगा मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर शेयर करता रहूँगा, तो आप ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए हमारे टेलीग्राम चैनल को। Description बॉक्स और पिन कमेंट में लिंक दिया गया है। ये जिला शिक्षा पदाधिकारी वैशाली से खबर है। यहाँ पर देख सकते हैं कि 16 फरवरी से 21 फरवरी तक वितरित किया जाएगा STET का Certificate. यहाँ पर पूरा इन्होंने अच्छे से शेड्यूल भी जारी किया है। STET 2019 का संशोधित रिजल्ट कार्ड काउंटर नंबर 1 से काउंटर नंबर 2 से STET 2023 paper 1 serial number इतना से इतना तक। तो ये सारी चीज़ें आपको हमारे टेलीग्राम पर मिलेगी। वैशाली का ये नोटिस आप देख सकते हैं, 16 से 21 फरवरी के बीच में Certificate वितरित किए जाएंगे। अगला देखिए, जिला शिक्षा पदाधिकारी अररिया से ये नोटिस है, 14 से 16 फरवरी के बीच में यहाँ पर Certificate वितरण का कार्यक्रम रखा गया है। फिर जहानाबाद से अपडेट है, यहाँ पर 14 से 24 फरवरी के बीच में Certificate वितरित किए जाएंगे, दोपहर 11 से शाम 4 बजे के बीच में। सभी अभ्यर्थियों को रिजल्ट कार्ड प्राप्त करने हेतु स्वयं पहुंचना होगा, किसी और को Certificate नहीं दिया जाएगा। प्रवेश पत्र की फोटोकॉपी, वेब कॉपी और एक आईडी प्रूफ, वही चीज़ जो मैंने आपको दिखाया था शुरुआत में, आईडी प्रूफ ओरिजिनल होगा। तो इस तरीके से आपको ज़िले में पता करना होगा या फिर आप सोशल मीडिया के जरिए भी अपडेट पा सकते हैं। मैं पूरी कोशिश करूंगा कि अपने टेलीग्राम के जरिए आपको जानकारी देता रहूं आगे भी जो जो हमें नोटिसें मिल पाती हैं। तो फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको इसी प्रकार की सभी लेटेस्ट और ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। Thanks for watching.